sanju samson को हाल ही में टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए चुनी गई पंद्रह सदस्यीय भारतीय टीम में जगह नहीं मिली थी। उनके स्थान पर विकेटकीपर बल्लेबाज के तौर पर ऋषभ पंत और दिनेश कार्तिक को चुना गया था। सेलेक्टर्स के इस फैसले का चौतरफा विरोध हो रहा है। सिर्फ फैंस ही नहीं, cricket के जानकार भी सैमसन के नहीं चुने जाने पर सवाल खड़े कर रहे हैं। जिस सैमसन को टी ट्वेंटी विश्व कप में चुने जाने लायक नहीं समझा गया, अब उन्हीं को india A टीम का कप्तान बनाया गया है। वो न्यूजीलैंड ए के खिलाफ तीन वनडे की सीरीज में भारतीय ए टीम की कप्तानी करेंगे। इस सीरीज के तीनों मैच चेन्नई के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेले जाएंगे। सीरीज का पहला मुकाबला 22 सितंबर, दूसरा 25 सितंबर और तीसरा 27 सितंबर को खेला जाएगा। इस सीरीज के लिए बीसीसीआई ने 16 सदस्यीय भारतीय टीम चुनी है, जो इस प्रकार है। पृथ्वी शॉ, अभिमन्यु ईश्वरन, ऋतुराज गायकवाड़, राहुल त्रिपाठी, रजत पाटीदार, sanju samson कप्तान, के एस भरत, kuldeepyadav, शाहबाज नदीम, राहुल चाहर, तिलक वर्मा, kuldeep sen, शार्दुल ठाकुर, umran malik, नवदीप सैनी और राज अंगद बावा। ऐसी खबरें आ रही हैं कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ 28 सितंबर को तिरुवनंतपुरम में खेले जाने वाले पहले टी ट्वेंटी मैच में sanju samson के फैंस स्टेडियम में प्रदर्शन करेंगे। वे सैमसन के चेहरे वाली टी शर्ट पहनकर आएंगे। सैमसन का आईपीएल में शानदार प्रदर्शन रहा था, पर t20 world cup में दिनेश कार्तिक और ऋषभ पंत को विकेटकीपर के तौर पर जगह दी गई है। सैमसन के फैंस t20 world cup के लिए उन्हें शामिल नहीं किए जाने से निराश हैं। सैमसन केरल की ओर से घरेलू टूर्नामेंट खेलते हैं। इस खबर पर आपकी राय क्या है, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।